सब्सक्राइब कीजिए अबेदास किचिन को और रेगिलर अपडेट्स के लिए नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करें आज हम बनाने जा रहे हैं प्राउन गोल्डन फ्राइब बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है आप इसे आज स्टार्टर भी सर्फ कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए लिया है मैंने 10 पीस प्राउन यहाँ पर मैंने प्राउन को अच्छे से धो के साफ कर लिया है और जो वेंज होता है आगे और पीछे उसे भी मैंने रिमॉफ कर लिया है और टेल को मैंने वैसे ही रखा है अब हम प्राउन में ऐसे चोटे चोटे स्लिट्स लग तो जब प्रॉन ब्रॉण को करने के लिए अएसे लिट्स लगाएंगे सी समय घोड़ानि Kellam ड़ते ब्रेसे पूंसले क構रैं की प्राइस precisamente थोड़ा होगता है लें रह्ट करने के लिएम्स अब महुते इसे त्रह्ष इसे अदे मिक्स कर लें अब इसमें डालेंगे हम एक अंडा इसे भी मिक्स कर ले अब इसमें डालेंगे हम 200 ml चिल्ट स्पार्कलिंग वाटर ये मैंने डाला है एक एक्स्ट्रा क्रांची एफेक्ट देने के लिए आप चाहे तो बेकिंग पाउडर और प्लीन पानी भी डाल के इसे मिक्स कर सकते हैं पानी को थोड़ी-थोड़ी क्वाउयंटिटी में डाल के मिक्स करें और अच्छे से मिक्स करें ताकि कोई लंप न रहे अब हम लेंगे आदा कप मैदा इसमें डालेंगे हम नमक स्वाद अनुसार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें डालेंगे हम प्राउन के पीसे और प्राउन को हम अच्छे से इस मैदे से कोट कर लेंगे यहाँ पर मैंने अब सारे प्राउन पीसे को कोट कर लिया है अब हम एक पैन में लेंगे तेल फ्राइ करने के लिए जितनी जरुवत हो उतनी चेक कर लें एक बार कि तेल गरम हुआ है या नहीं तेल अच्छे से गरम हो गया है अब हम coated prawns को ऐसे बैटर में डिप करेंगे इसके पूच को पकड़के हम ऐसे बैटर में इसे डिप करेंगे और oil में हम इसे छोड़ देंगे ऐसे ही जो बाकी पीसे से वो भी हम तेल में डाल लेंगे और इसे ऐसे stir करते रहे ताकि ये हर तरफ से अच्छे से ब्राउन हो जाए अब ये ब्राउन हो गया है और हमारा golden fried prawn बिल्कुल ready है देखा आपने कितना आसान था इसे बनाना बहुत ही simple और easy recipe है आप इसे serve करें किसी भी type के sauce के साथ और इसे बनते ही आप इसे serve करें जादा weight ना करें वरना ये बहुत ही soft हो जाएगा आप इस recipe को ज़रूर try कीजिए और अपने families and friends के साथ share कीजिए और मुझे comment section में बताए कि आप सभी को ये recipe कैसी लगी और आप सभी को recipe अच्छी लगी तो like का button ज़रूर दबाए अगर मेरे channel में नए है तो subscribe करना बिल्कूल भी न भूले और हमें facebook और instagram में भी follow करें do take care see you again thank you